Hello friends, welcome back to my channel. तो आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ एक नए तरीके की idli की रेसिपी। ये बहुत हेल्दी है, इसमें फाइबर अच्छे अमाउंट में है, टेस्ट बहुत अच्छा है। इसे हमने सर्व किया है चटनी के साथ में, इसे हमने स्टफ़ करके बनाया है। आप इसे अपने घर पर Breakfast बना सकते हैं, बच्चों के लिए लंच बॉक्स में पैक कर सकते हैं। बहुत पसंद आएगी सबको। तो बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो लाल वाली चटनी है ना, वो बना लेते हैं टमाटर वाली। आपको लेना है एक चम्मच Oil, उसमें डाल देना है एक चम्मच Urad daal, एक चम्मच Chana Daal. दोनों ही दाल को आपको बराबर क्वांटिटी में लेना है और लो फ्लेम पर आपको इसे भूनना है। अभी ज़्यादा कलर डार्क मत करना, हल्का सा गोल्डन हो जाए। उसके बाद में आप दो चम्मच भर के जितना मूंगफली ले लेना और उसे भी आपको भून लेना है। तो जब इन चीज़ों का कलर इस तरीके से ब्राउन हो जाए ना, तो आपको क्या करना है, फ्लेम को लो रखना है। दो सूखी लाल मिर्च लिए हैं हम, जिसे हम तोड़ के इसमें डाल देते हैं और इसी के साथ में दो चम्मच भरकर आपको लेना है Coconut का पाउडर, जो ड्राई Coconut आपको इजीली मार्केट में मिल जाता है। उसके बाद में आपको इसमें डाल देने हैं टमाटर। तो यहाँ पर ना मैंने दो टमाटर लिए हैं छोटे साइज़ के, तो इसमें ना चटनी काफ़ी बन जाती है। और ये वाली चटनी तो आप घर में कभी जैसे डोसा भी बनाते हो ना, तो ये जो बाहर डोसे के साथ में मिलती है ना चटनी, ये लाल वाली टमाटर वाली, वो यही चटनी है। ट्राई कर लेना, बाज़ार से ज़्यादा पसंद आएगी आपको। इसमें आप डाल देना आधा ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी और बस आपको इसे थोड़ी देर पकाना है। इतना पकाना है कि टमाटर से उसका जो छिलका होता है ना, वो थोड़ा अलग होने लग जाए। तो यहाँ पर देखिए चार से पाँच मिनट में ही आपको दिखेगा जो टमाटर का छिलका है ना, वो अलग होने लगा है। बस आप फ्लेम को बंद कर देना और इसे आप पूरी तरह से ठंडा होने देना। तो यहाँ पर ये ठंडा हो गया है। आपको क्या करना है, मिक्सर जार लेना है, जार में सारी चीज़ें आपको डाल देनी है। इसका ये जो पानी है ना, ये आपको हटाना नहीं है, इसे आपको चटनी में यूज़ करना है। तो ये सारी चीज़ें डाल दी हैं। अब यहाँ पर डालेंगे हम नमक। कई बार क्या होता है ना, इसमें नमक का अंदाज़ा नहीं रहता है, तो वो लास्ट में डालोगे ना, आपको पता रहेगा कि भाई चटनी इतना पिसकर तैयार हो जाएगी। तो पीस लेते हैं इसे। तो यहाँ पर ये चटनी पिसकर तैयार हो गई है। आपको इसे एक बाउल में निकाल लेना है और फिर हम इसके लिए tadka तैयार करेंगे। तो आपको लेना है एक चम्मच Oil, इसमें डाल देना थोड़ी सी राई, और आप चाहें तो इसमें भी ना Urad daal Chana Daal डाल सकते हैं थोड़ा थोड़ा, बाकी ज़रूरी नहीं है। सिंपल आप इसमें राई और कड़ी पत्ते का भी tadka लगा सकते हैं। फ्लेम को लो रखा है, अमाउंट कम है तो जल्दी हो जाएगी। अच्छा, जैसे ही राई चटकने लगे ना, आप गैस को बंद कर देना और थोड़ा सा ठंडा होने देना बस। फिर इसमें डाल देना आप ये करी पत्ता। देखिए कितना कम कर लिया ना, फिर भी करी पत्ते काफ़ी छिटकता है। फिर आप ये tadka इसमें डाल देना। तो यहाँ पर ये तैयार हो गई है हमारी टमाटर वाली चटनी।
ये आप घर में भी जैसे डोसा बनाते हो ना, या वड़ा बनाते हो, उसके साथ में बनाना बहुत अच्छी लगेगी। आपको एक बाउल लेना है, इसमें आपको लेना है सूजी। तो देखिए जितनी आपको सूजी लेनी है उससे आधा आपको दही लेना है, साथ में लेना नमक स्वाद अनुसार और पानी डाल देना आप अभी इसमें थोड़ा, यानी कि आधा कप जितना। पहले ना आप इसको मिक्स करना। तो अभी तो इसमें पानी कम है तो हम इसमें भी थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। वैसे पता है इसमें ना जितनी आपने सूजी ली है ना उतना पानी लास्ट तक इसमें लग ही जाता है। तो अभी हमें ना इसका ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाना है, पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी तो हमें इसका कलर भी चेंज करना है। तो अभी आप इसको ना थोड़ा सा थिक रखना, बस आप इसे अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट के लिए ढक के रख देना, अच्छे से सेट हो जाए। और यहाँ पर हमने थोड़े से 12 से 15 लिए थे पालक के पत्ते, जिसे अच्छे से वॉश करके पानी में हमने इसको बॉईल करने के लिए रख लिया था। थोड़ी देर में इस तरीके से उबल कर तैयार हो जाता है। आपको इसे एक अलग बर्तन निकाल लेना है, ठंडा हो जाए आपको इसे मिक्सर जार में डाल देना है। थोड़ा सा पानी इसमें डाल के आपको इसे अच्छे से पीस कर तैयार करना है। तो यहाँ पर ये पीस कर तैयार हो गया है और यहाँ पर इसको भी 10 मिनट हो गए हैं। अब ये जो पालक जो हमने पीस कर तैयार किया है ना, इसे हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिक्स करेंगे। और बाकी जैसा आपको कलर चाहिए, थोड़ा लाइट चाहिए, डार्क चाहिए, उस हिसाब से आप इसको इस पर कर लेना। और इससे कोई आपका टेस्ट चेंज नहीं होगा, अच्छा है, हेल्दी है, टेस्ट भी अच्छा है। इसीलिए मैंने कहा था कि आप ना इसमें स्टार्टिंग में पानी कम ऐड करना, क्योंकि बाद में हमें इसको ऐड करना होता है ना, तो कहीं वो ज़्यादा पतला ना हो जाए। के लिए इसको रख देना। उसके बाद में यहाँ पर बनाएंगे आलू का मसाला। दो चम्मच हमने Oil ले लिया है, एक चम्मच हमने ली है उड़द की दाल। इसे ना आप लो फ्लेम पर भून लेना। दाल भुनकर तैयार हो गई है, थोड़ा सा तो इसमें डाल देना आप राई। इसी के साथ में इसमें जाएगा जीरा। तो जितना आपने राई ली है उतना ही आपको जीरा लेना है और इन चीज़ों को आपको लो फ्लेम पर भून लेना है। और इन चीज़ों को ना लो फ्लेम पे मैंने इसीलिए बोला है क्योंकि जब ये भुनना शुरू होती है ना तो ये जल्दी भुनने लग जाती है। इसे लो फ्लेम पर करना ताकि कोई भी चीज़ जले ना। ये आप ले लेना करी पत्ता 10 से 12, इसे हमने वॉश तो कर लिया था। अब आपको क्या करना है, करी पत्ता को ना ऐसे की जगह आप यदि कट करके ऐड करोगे ना तो ज़्यादा अच्छे से फ्लेवर्स आएंगे। तो बस यहाँ पर इसमें डाल दिया है ये करी पत्ता। इसी के साथ में दो हरी मिर्च ली है हमने, फाइन कट कर लिया है। और बस इसे भी हल्का सा बस मिक्स ही करना, ज़्यादा भूनने करने की ज़रूरत नहीं है इसमें, फटाफट से हो जाता है। फिर डाल देना हल्दी, थोड़ा सा कलर चेंज होने के हिसाब से हल्का सा मिक्स करना ताकि ये बेस में ना लगे। और यहाँ पर ये लिए हमने उबले हुए आलू जिसे हमने मैश कर लिया है।
और बाकी ये आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आलू आपको कितना चाहिए, क्योंकि इससे मैंने एक ही चीज़ से दो वीडियो शूट किए थे तो मैंने इसे थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में बनाया था। अब आपको इसमें ऐड करना है नमक स्वाद अनुसार, साथ में इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर। यदि आपके पास में अवेलेबल है तो फिर आप इसमें चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, वरना आप इसको स्किप कर सकते हैं। रेड Chilli Powder आप इसमें थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है और जो भी आलू के बड़े पीसेस रहते हैं ना, उसे आप मैश कर देना। तो यहाँ पर ये बनकर तैयार हो गया है, इसे अलग बर्तन में निकाल लेना ठंडा होने के लिए। जैसे ठंडा हो जाए तो बस आपको इसके ना छोटे छोटे इस तरीके से बॉल्स बनानी है और फिर आप उसे हल्का सा ऐसे फ्लैट कर देना। तो जैसे पूड़ी के लिए पेड़ा बनाते हैं ना, वैसे ही आपको इसे बनाना है। तो इसे आप एक साथ बना के रख लोगे ना तो आपका काम ना इजी हो जाएगा। तो एक एक करके हम बना लेते हैं। थोड़े से अमाउंट में आपको लेना है और बस ऐसे आपको इसे प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर ये देखिए सभी बनकर तैयार हो गए हैं। आपको क्या लेना है, जिसमें आप idli बनाते हो ना, उसमें आपको हल्का हल्का सा Oil लगाना है, उसे अच्छे से ग्रीस कर देना है और इस बैटर में आपको डाल देना है एक शैशे Eno. और बस ये जो पालक का जो बाकी का पानी था ना, वो इसमें हमने डाल दिया है। और बस आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। देखिए यदि आपके पास में Eno नहीं है तो आप इसकी जगह यहाँ पर इसमें वन थर्ड स्पून बेकिंग सोडा ले सकते हैं। चेक कैसे करेंगे, ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, डाल के देखना ये ना इसमें जाके मिक्स नहीं होना चाहिए, जैसे हमने डाला है ना वैसे ही रहना चाहिए। और बस एक एक चम्मच जितना आपको बैटर लेना है इसमें इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सभी में रखते जाना है। ज़्यादा बैटर रख दोगे ना तो जो फिलिंग है ना वो बाहर तक निकलेगी, तो थोड़ा सा इस तरीके से स्पेस बना के और ये एक एक पेड़ा जो हमने बनाया है उसे इस तरीके से रखते जाना। और फिर आपको ये जो बैटर है ना, बस ये मान लीजिए जो पेड़ा आपने बनाया है ना, इसको आपको बस कवर करना है, इसे आपको कोई ऊपर तक भरना नहीं है। बस मेन रहता है कि ये सभी तरफ से अच्छे से कवर हो जाए। आपको लगेगा ना शेप एकदम मतलब अजीब ना आए, ऐसा ना हो बीच में से अलग उठा उठा सा लगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। स्टीम होगा बिल्कुल एक जैसा हो जाएगा। स्टीम करने के लिए रख देना। तो यहाँ पर मैंने पहले से स्टीम बनने के लिए रख दी थी और कम से कम आपको रखना है लो टू मीडियम फ्लेम पर, वो भी पंद्रह मिनट के लिए। आप बीस मिनट तक रख सकते हैं, पर पंद्रह मिनट से पहले आप इसको मत खोलना। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो गए हैं, गैस को मैंने बंद कर दिया और इसे हमने खोल के देख लिया। इस तरीके से थोड़ा सा तिरछा करके निकालना। तो यहाँ पर ये हो गया है। वैसे आप इसको ऐसे भी चेक कर सकते हो टच करके, ये हाथों पर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। वैसे भी पंद्रह मिनट में ये पक जाता है अच्छे से। तो बस अब इसे हम सर्व कर लेते हैं ये टमाटर मूंगफली की Chutney के साथ में। और इसे ना आप स्पून से निकालोगे या नाइफ से निकालोगे उससे बेहतर है कि आपने इसको हल्का सा किनारे से ऐसे करना, बहुत आराम से निकल आता है, idli बिल्कुल भी नहीं चिपकती है। और बाकी जैसा आपको सही लगे ना आप वैसे बना सकते हैं। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट सॉफ्ट जालीदार अच्छे से ये स्पंज है।
और ये हम सर्व कर लेंगे इस चटनी के साथ में, इसका बेस्ट कॉम्बिनेशन है। वैसे चाहें तो आप इसे सांभर के साथ में घर पे बना सकते हैं। मैं आपको इसे किस तरीके से दिखा देती हूँ कि जो हमने इसके अंदर आलू भरे हैं ना, वो एकदम परफेक्टली इक्वली रहेंगे और जो लेयर हमने बनाई है वो भी पतली रहती है। ऐसा नहीं आपको उसका टेस्ट अलग या बेस्ट कॉम्बिनेशन है, ट्राई ज़रूर करिए। फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है, बनाना ज़रूर। कमेंट करके बताना रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.